Hi friends, welcome to healthy cooking happy living. आज है पूर्णिमा की पहले दिन, आज है मंगलवार का रात और इवनिंग का टाइम है। शाम का टाइम पे मेरे घर के सामने का गार्डन, छोटा सा गार्डन है, बहुत अच्छा दिख रहा है। ये है पिंक मैंडेविलिया, ऐसे वाइट है और रेड है और एकदम पीछे येलो कलर का एलामंडा है। अभी थोड़ा-थोड़ा ब्लूम हो रहा है, पर ये पिंक, वाइट और रेड इतना अच्छा लग रहा है ना। मेरे घर के सामने कोई भी कार जाता है सामने से, मतलब हमारा जो कंपाउंड है उनके अंदर ही जो कार पास करते हैं ना, यहाँ से आहिस्ता आहिस्ता कार पास करते हैं। और शाम को बहुत सारा बच्चे आते हैं, यहाँ के बच्चे फूल तोड़ते नहीं हैं। यूएसए पे बहुत जैसे ये ग्लैमर वर्ल्ड है, सब जो यूएसए पे नहीं रहते हैं उनको यही आइडिया है, पर ना बहुत प्लांट्स, ट्रीज, फ्लावर्स, ये सब चीज़ को, हेरिटेज बिल्डिंग को बहुत अच्छा करके रखते हैं और ये लोग अप्रिशिएट भी बहुत करते हैं। तो मेरे घर के सामने से जो भी कार जाएगा आहिस्ता आहिस्ता जाएगा, स्पेशली शाम के टाइम, और वो देख देख के जाते हैं। और मैं और मेरे हस्बैंड दिख गए तो nice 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 garden, you, you are doing great job, you are working hard, ऐसे कॉम्प्लीमेंट देते देते जाएगा। मेरे घर से बड़ा घर तो बहुत सारा है इस कम्युनिटी पे, हमारा कम्युनिटी पे, पर इतना सुंदर गार्डन किसी के घर के सामने नहीं। ऑफ कोर्स 80% क्रेडिट मेरे हस्बैंड को ही जाता है। यह है डे लिलीज। मैं उनको आइडियाज़ बहुत देती हूँ, मैं भी हार्ड वर्क करती हूँ गार्डन के पीछे, पर 80% वो करते हैं। मैं एक दिन पूरा शेयर करूँगी मेरे हस्बैंड कितना हार्ड वर्क करते हैं गार्डन के पीछे, आप लोगों के साथ सब कुछ शेयर करूँगी। देखिए ये डे लिलीज का कलर कितना अनोखा है, बहुत यूनिक कलर है। ऐसे वाइट है, येलो है और पेंटर्स है। अभी जो गंधराज फूल है, गार्डेनिया वो है, रोंगन फूल है और फिर जैस्मिन का फ्लावर है, बर्ड ऑफ पैराडाइज है। इतना कुछ है ना, बहुत अच्छा लग रहा है। आज का शाम का वेदर बहुत ही अच्छा है और थोड़ा विंडी भी है। अभी फ्लोरिडा पे पूरा समर हो गया, जैसे 33 डिग्री सेंटीग्रेड, 27 डिग्री रात को इतना गर्म हो गया, फिर तो शाम को ऐसे विंडी होते हैं ना, बहुत अच्छा लगता है। ये है पिटूनिया। पिटूनिया हम लोग जब अपार्टमेंट पे थे तभी भी रखते थे, 11 साल से कर रहे हैं ये पिटूनिया। और ये डबल कलर का डबल शेडेड पिटूनिया हम दोनों को बहुत बहुत पसंद है। इस बार इसीलिए ये डबल शेडेड पिटूनिया लेके आए हैं। और इसका कलर देखिए, हल्का लेवेंडर, हल्का ग्रे, येलो, तीन शेड है ये डे लिली पे, बहुत सुंदर दिखता है।
अभी रात हो गया, अभी बैकयार्ड पे चले आए। वाइट फ्लावर्स ना लाइट का काम करते हैं, मुझे लगता है छोटा टूनी लाइट का काम करते हैं। ये है गोलोंचो जो हवाई का स्पेशल फ्लावर है और ये बैकयार्ड का गंधराज फूल है, गार्डेनिया। इतना छोटा सा पौधे पे कितना सारा फ्लावर्स और कितना सारा पंखुड़िया, छोटा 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 जो कली है वो आए हैं। अभी अंदर आ गई हूँ मैं। यूट्यूब पे सदगुरु बहुत देखती हूँ, न्यूज़ देखती हूँ, देखते देखते मैं किचन का काम करती हूँ। मुझे अच्छा लगता है, ऐसे अच्छा टाइम भी पास होता है और देश का न्यूज़ भी रखना चाहिए। आखिर है तो हम लोग इंडियन, अमेरिकन मैं बनना भी नहीं चाहती हूँ और कभी कोशिश भी नहीं करती हूँ। तो इंडियन होके मैं बहुत हैप्पी हूँ। अभी बाहर से सब कुछ आ, अं, अंदर से सब कुछ बाहर निकल के रख दिया। पूरा किचन का काउंटर टॉप कल मैं क्लीन करूँगी। अभी कैबिनेट क्लीन कर लिया ऑलरेडी, डिनर भी हो गए हैं। तो कैबिनेट अंदर पूरा बाहर अंदर कैबिनेट का क्लीन करके अभी कुछ कुछ उठा के रख रही हूँ, पर ज़्यादातर मैं कल सुबह ही उठाऊंगी। और मेरे हस्बैंड गए हैं मायामी, बुधवार रात को लौट के आएंगे, फिर ये वीडियो जाएगा, शायद ये वीडियो फ्राइडे को जाएगा। तो ये राइट साइड का जो ब्लैक ट्री है, एक फ्लावर है, वो जगह मैं क्लीन करूँगी। अभी मैं थ्री वीक्स बाद व्लॉग डाल रही हूँ। मेरी दीदी का जो सास है उनका देहांत हो गए थे, तो थ्री वीक्स के बाद इसी रीज़न से, इसी रीज़न के कारण मैं व्लॉग डाल रही हूँ। बहुत मन ख़राब था मेरा। मेरे फर्स्ट कज़िन का, मेरे पापा का सबसे बड़े भाई का, दादा का एक ही बेटी है, उसका ही सास का देहांत हो गए थे। उम्र हो गए थे अस्सी पचासी एटी फाइव ईयर्स ऐसे। उनका ना हाथ पैर टूट गए थे, उनका पोटी नहीं हो रहा था, इस उम्र पे हो सकता है। तो इसीलिए ना दस बार उनको नर्सिंग होम पे जाना और आना, जाना और आना, ऐसे करते करते तीन चार बार आते जाते उनको कोविड लग गए थे। फिर मेरे दीदी को, जीजा को और मेरे जो बोंझी बोलते हैं बंगाली में, मेरे नीस, हिंदी मालूम नहीं है, तो एक ही बेटी है मेरी दीदी का और दीदी भी एक ही बेटी है। मेरी ताई जी और ताऊ जी का एक ही बेटी है, मेरी ताऊ जी और ताई जी भी नहीं है। मैं जब इंडिया से लास्ट टाइम चली आई उसके बाद मेरे ताई जी का भी देहांत हो गया, तो उन तीनों को भी कोविड लग गया था। अभी भी दीदी बहुत बहुत वीक है और दीदी का सास का जब कोविड हो गए थे तो मतलब वो और भी जीने वाली थी।
क्योंकि हाथ पैर टूटने से तो किसी का देहांत तो नहीं हो जाता है, पर नर्सिंग होम से कोविड लग गया, फिर दीदी को भी और जीजा को और बच्ची को भी कोविड लग गए थे। अभी वो सब रिस्क के बाहर है, पर कोविड के दौरान मेरी दीदी का सास का देहांत हो गए थे और उसका बाद का जो स्टोरी मैंने सुना वो सुन के इतना डिप्रेस्ड हो गई, तो इसीलिए मैंने व्लॉग नहीं किया। अभी मैं उस शौक से बाहर निकल के चली आई। मेरी मम्मी ने बहुत समझाई, हस्बैंड से इतना मैं शेयर नहीं किया, इंसिडेंट मैंने बोला पर इतना शेयर नहीं किया, क्योंकि हस्बैंड को भी मेरी सास के लिए मन ख़राब हो जाएगा। फिर मेरा तो मेरी मम्मी का सोच सोच के ही मन ख़राब हो गया। तो मम्मी ने बहुत समझाई, मम्मी बहुत स्ट्रांग है, मैं भी स्ट्रांग ही हूँ। मैं, मैंने लाइफ पे बहुत सारा स्ट्रगल किया, मेरी फ्रेंड्स एंड क्लोज रिलेटिव्स जानते हैं, वो सब लेके मैं बात करना पसंद भी नहीं करती हूँ। फिर भी मतलब ऐसे सुन के बहुत ख़राब लगा। मैं बोलती हूँ आप लोगों को क्या हुआ है। कोविड पे देहांत होने के बाद बॉडी को प्लास्टिक पे ऐसे पूरा फोल्ड करके फिर एंबुलेंस पे डालते हैं, पर बहुत मतलब बिना रेस्पेक्ट पे ऐसे जैसे गार्बेज हम थ्रो करते हैं ना डस्टबिन पे, ऐसे थ्रो कर करके डालते हैं। और मेरा जीजा अपना कार लेके, फोर व्हीलर है उनके पास, कार लेके पीछे पीछे गया। जीजा का भी कोविड था उस टाइम, वो कोविड लेके ही गए पीछे पीछे और बोला कि मेरे माँ हैं, ऐसे एंबुलेंस पे मतलब कार पे ऐसे थ्रो मत करो एंबुलेंस पे। तो फिर उन उन लोगों ने बॉडी को पटक के नहीं डाला, ऐसे जो शमशान पे जो बॉडी जाता है ना उस कार पे, एंबुलेंस नहीं उस कार पे ऐसे नॉर्मली रख दिया बॉडी को। फिर मेरी जीजा ड्राइव कर कर के शमशान तक गए। जीज, जीजा को उन लोगों ने टच करने नहीं दिया। तो मेरी दीदी का सास का आँख भी खुले हुए थे, आँख भी बंद, वो लोग भी नहीं छुएंगे, कोविड का बॉडी है। मेरी जीजा को भी छूने नहीं दिया। मेरे जीजा का कमर और सर बहुत दर्द था, बहुत दिक्कत लेके शमशान पे गए, पर अंतिम जो काम है उन लोगों ने करने नहीं दिया, वो लोगों ने ही किया। फिर जीजा ने बोला आँख तो बंद कर लीजिए, वो लोगों ने वही वो भी नहीं किया। और मेरी दीदी का बेटी का भी सर बहुत दुखा, कमर पे दर्द, जीजा दीदी का बेटी बहुत दिनों से बिस्तर पकड़े सोए हुए थे। दीदी भी बहुत बहुत ही वीक था, अभी भी बात नहीं कर पाती है। ए, पाँच मिनट बात करो तो तीन बार बोलती है कि बात नहीं किया जाते, बात नहीं किया जाता मुझसे। मतलब इतना भयंकर चीज़ सुन के मैं इतना डिप्रेस्ड, इतना सैड हो गई थी। तो मैं इसीलिए शेयर कर रही हूँ आपके अभी कोविड का वैक्सीन का बहुत स्केर्सिटी है, पर आपके घर पे ऐसे कोई है तो कि नहीं लेना चाहते हैं वैक्सीन तो झगड़ा करके भी उनका नाम एनरोल कीजिए ऑनलाइन, सब लोग वैक्सीन ले लीजिए, क्योंकि कब किसको क्या होगा किसी को नहीं मालूम है। और मेरी मम्मी को भी दीदी ये सब बोला, मेरी मम्मी हार्ट पेशेंट है, ये सब सुन के मेरी मम्मी जान गई ये सब सोच सोच के भी मैं बहुत डर रही थी। फिर मम्मी ने बोला नहीं, मतलब मम्मी इज़ वेरी प्रैक्टिकल, तो मम्मी ने बोला नहीं मेरा कुछ नहीं होगा, ये सब सुन के मुझे डर भी नहीं लगेगा, हाँ ख़राब तो ज़रूर लगेगा, तुम इतना चिंता मत करो। अभी मेरी दीदी थोड़ा सा ठीक है, श्राद्ध भी वो तीन जन के बीच में ही घर पे ही किया गया क्योंकि कोविड है, कोई भी आ नहीं पाए, तो बहुत ख़राब लगा, दुखद घटना है। तो आप सब बहुत सावधानी से रहिए, घर की लोगों को सावधानी से रखिए। अभी तो ये व्लॉग जाते जाते यश भी आके चला गया, बहुत इंसान का बहुत कुछ ख़राब हुआ पर इतना डेथ नहीं हुआ, उसी से ही मैं खुश हूँ कि इंसान रहेगा तो पैसा अर्न करके घर बार सब कुछ बना पाएगा। हाँ, गरीब इंसान का बहुत बहुत ख़राब हुआ यश के वजह से, फिर भी जान है तो जहान है। मैं यही दुआ करती हूँ जिन गरीब लोगों को इतना इतना ख़राब दिन देखना पड़ा, उनको भगवान कुछ हेल्प, दूसरे इंसान के थ्रू कुछ हेल्प प्रोवाइड करे कि उनका सब कुछ ठीक हो जाए आहिस्ता आहिस्ता। और अभी किसी का डेथ पहले होते थे मैं मुझे ख़राब लगता था, अभी ना कोविड पे डेथ होता है तो सुन के मुझे ज़्यादा ख़राब लगता है। मेरी जीजा के लिए मुझे इतना ख़राब लगा ना, मैं कुछ नहीं बोल पाई, जीजा को बात नहीं कर पाई, सिर्फ दीदी को फ़ोन कर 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 मैं और मम्मी बात कर रही हूँ, और कुछ भी नहीं मुझे सूझ रहा है। अभी तो मेरी दीदी से भी कुछ दिनों से बात नहीं हो रहा है क्योंकि दीदी बहुत बहुत थक जाती है बात करते हुए, तो इसीलिए दीदी को बोला तू थोड़ा ठीक हो जा फिर बात करेंगे। इसीलिए मैं थ्री वीक्स कोई भी व्लॉग नहीं दे पाई। अभी मैं भी ठीक हूँ। ये देखो लीची, मेरे हस्बैंड एक दिन के लिए मायामी गए थे तो बहुत सारा स्टॉप पे रुक रुक के मीटिंग था, इसीलिए मैं नहीं गई, इतना धूप होगा ना इसीलिए, और घूम भी नहीं पाएंगे, एक दिन के लिए गए तो लीची लेके आए। ये लीची का गार्डन है किसी का घर पे, तो उन लोगों ने ही दिया है, बहुत अच्छा। हम लोग लीचू बोलते हैं बंगाली में। और एक फल लेके आए हैं, ये फल मैंने लाइफ में पहली बार खाए हैं। ये सपोटा ग्रुप का है, मतलब जो शौबेदा बोलते हैं ना बंगाली में, चीकू बोलते हैं हिंदी पे, उसी ग्रुप का है। इसका नाम है मामे, M A M E Y, मामे। सुन के लग रहा है ना बंगाली में मादर डॉटर, मामे, ऐसे ऐसे दिखते हैं और बहुत स्वीट है, बहुत स्वादिष्ट होते हैं। ऑफिस पे भी दिया, किसी ने गिफ्ट किए थे हस्बैंड को, घर से लेके आए, जिनके साथ मीटिंग था ना उन लोगों ने गिफ्ट किया। और ये मैक्सिकन फ्रूट है, कैरिबियन पे भी मिलते हैं। मैक्सिकन और कैरिबियन लोगों का ना डेलिकेसी है, बहुत फेवरेट फ्रूट है, और ऑरलैंडो पे नहीं मिलते हैं, तो सबने बहुत खुश हुआ। तो व्लॉग आज इतने ही तक, बाय बाय। सब लोग बहुत खुश रहिए, सेफ रहिए, सावधान रहिए।